नमस्कार, स्वागत है आप सभी का BCT में। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, अगर आप सिंगर हैं या Bhojpuri में सिनेमा से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं तो वीडियो पर बने रहिएगा, क्योंकि आज बहुत ही खास और स्पेशल जानकारी आप लोगों के बीच में लेकर आए हैं हम BCT के माध्यम से। अगर नए सिंगर हैं या पुराने सिंगर हैं तब भी आप वीडियो पर बने रहिएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और आप लोग मिस कर जाते हैं क्योंकि पूरा वीडियो देखते नहीं हैं। और दोस्तों अगर आप अपना करियर जो है सिनेमा लाइन में बनाना चाहते हैं, Bhojpuri लोकगीतों में बनाना चाहते हैं, तो कुछ चीज़ें हैं उसको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब पॉइंटों को शेयर करेंगे। आप वीडियो पर बने रहिए, अगर सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, नहीं तो आपकी मर्जी, डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगर नहीं समझ में आ रहा है या कोई जिज्ञासा है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। दोस्तों आते हैं पॉइंट पे। आज हम बैठे हैं Dstar recording studio Ganesh Nagar Delhi में, यानी ये लक्ष्मी नगर मेट्रो स्टेशन और अक्षरधाम मेट्रो स्टेशन के बीच में है। आप भारत के किसी भी कोने से आते हैं तो इन्हीं दो मेट्रो स्टेशन पे आपको आना होता है और आके यहाँ से अगर कॉल करते हैं तो dstar studio के जो भी एम्प्लॉय होते हैं आपको रिसीव कर लेते हैं। अब आते हैं पॉइंट पे। दोस्तों Bhojpuri पहले कुछ और था, आज से साल भर पहले अगर आप देखते तो कुछ और था, लेकिन जब से लॉकडाउन लगा तब से Bhojpuri का जो मैकिंग रहा है बहुत ज़बरदस्त परिवर्तन आया है इसमें। और जो हमारे ऑडियंस थे उन्होंने इतना ज़्यादा सपोर्ट किया अच्छे गानों का कि अब Bhojpuri एक लेवल, एक ब्रांड बन चुका है। ऐसे ऐसे लोगों को जो है डिस्टर्ब कर रहा है कि जो बहुत अलग तरीके से देखते थे Bhojpuri को, तो अब उनको समझ में आता है कि मैकिंग होता क्या है या Bhojpuri लोकगीत है क्या। तो ये हुआ कैसे, जैसे मान लिया लॉकडाउन लग गया, सभी सिनेमा वाले हमारे स्टार बैठ गए घर पे, और घर पे बैठने की वजह से उनके पास काम नहीं था। तब एक ही जरिया था लोकगीत, और लोकगीत एक ही जगह पे स्टूडियो में जाके अंदर घुस के गा लिए और पूरा जो है फिल्मों का जो शूट होता था पूरा सेटअप खाली था। अच्छा अच्छा रिजल्ट दे दिया, हमारे बड़े बड़े कुछ कंपनियों ने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। ढंग का रिजल्ट आने की वजह से बहुत ज़बरदस्त कंटेंट इस समय आ रहा है और बहुत अच्छा करियर होगा जो अपने आप को परिवर्तन करके, यानी जो सिंगर अपने आप को परिवर्तन करके इसमें इन्वेस्ट करेगा और साथ साथ में मेहनत करेगा। अब आते हैं पॉइंट पे। दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम लोगों के बीच में क्या होता था अभी तक, शुरुआत से लेकर काफ़ी दिनों से मैं देख रहा हूँ कि हमारे बहुत ढेर सारे सिंगर हैं ऑफर और डिस्काउंट के चक्कर में इधर उधर तमाम कंपनियों के पास भटकते हैं पैसा बचाने के चक्कर में। अगर आप सिंगर हैं तभी आएँ और सिंगर हैं तो इन्वेस्ट करें। पैसा बचाने के चक्कर, ऑफर डिस्काउंट के चक्कर में तमाम स्टूडियो में जाकर अपना पैसा और समय बेकार कर लेते हैं, ना तो ढंग से गा पाते हैं, ना तो ढंग से कंटेंट बन पाता है। जब आप पैसा इन्वेस्ट नहीं करते हैं या कोई स्टूडियो वाला आपको ऑफर देता है तो जो ऑफर के तहत आप पैसे देते हैं वही पैसा आपके कंटेंट के पीछे खर्च होता है। अगर बढ़िया कंटेंट नहीं बना पाए, बढ़िया ऑडियो वीडियो नहीं बना पाते हैं, तो अब इस टाइम पर अगर देखा जाए Bhojpuri मार्केट में तो इतना ज़बरदस्त कंपटीशन है, मतलब जब ब्रांडेड ब्रांडेड वीडियो आ रहे हैं, ब्रांडेड से ब्रांडेड जो है ऑडियो आ रहे हैं, फिर आप ऑफर डिस्काउंट के चक्कर में फंस के, स्टूडियो और कंपनियों के चक्कर में फंस के बढ़िया कंटेंट नहीं दोगे तो पब्लिक कैसे देखेगा, क्यों देखेगा? भाई वो आज़ाद है, अपने एक मोबाइल के क्लिक पे यूट्यूब पर जाकर क्लिक करके लाखों रुपए के कंटेंट को देख रहा है, तो आपके पच्चीस सौ तीन हज़ार वाले ऑडियो वीडियो को कैसे देखेगा? एक बार मतलब दिमाग लगाइएगा, सोचिएगा स्थिर मन से। तो इन सब चीज़ों को इसलिए आप लोगों के बीच में लेकर आना पड़े कि आप अच्छी तरीके से समझ जाएं जो हम कहना चाहते हैं। और लोग इधर उधर भटक रहे हैं तमाम कंपनियों के चक्कर में, ऑफर डिस्काउंट के चक्कर में पैसा बेकार कर रहे हैं और लेबल नहीं मिल पाता है उनको, ढंग का काम करके नहीं मिल पाता है। तो इसी सिलसिले में आज हम आपका मुलाकात करवाएंगे अजय जी से, जो स्टूडियो के मालिक हैं। और आप अगर कंटेंट देखना चाहते हैं, जो अपडेट इन्होंने दिया है लॉकडाउन के बाद से, dstar _recording_studio या dstar studio Delhi search करोगे, दो चैनल खुलेगा यूट्यूब पर। एक पे चैनल का स्टूडियो का भी कुछ वीडियो जो माइकिंग का होता है वो दिखेगा, और जो नीचे दूसरा वाला चैनल दिखेगा उस पर ऑडियो वीडियो आपको दिखने को मिल जाएगा। कंटेंट देखिएगा, अगर रिजल्ट अच्छा लगेगा तो एक बार dstar_recording_studio में विजिट जरूर करिएगा। तो आइए हम आपको मिलवाएंगे अजय जी से और देखते हैं कि क्या खास और स्पेशल लेकर आए हैं अगर एक अच्छा ऑडियो वीडियो किया जाए। जी अजय जी, स्वागत है आपका BCT में।
जी आपका भी धन्यवाद, और जितने भी हमारे Bhojpuri सिनेमा टीवी को देखने वाले हैं उनको भी नमस्ते।
तो अजय जी, जैसे कुछ टाइम पहले हमारा और आपका बातचीत हो रहा था कि जो Bhojpuri में तमाम बढ़िया कंटेंट आने लगे हैं, कंपटीशन भी बढ़ गया है और बहुत ढेर सारे ऐसे सिंगर हैं जो ऑफर और डिस्काउंट के चक्कर में तमाम कंपनी और स्टूडियो के चक्कर में पैसा बेकार कर रहे हैं, ढंग का काम नहीं हो पा रहा है।
जी। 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 जी।
तो आप कह रहे थे कि मतलब आपके स्टूडियो के माध्यम से कुछ खास है, कुछ स्पेशल है, तो क्या है हमारे मित्रों को बताइए जरूर।
जी खास यही है कि जितने भी सिंगर इधर उधर भटक रहे हैं बड़ी कंपनियों के पीछे, अभी तक हमारे यहाँ पाँच हज़ार और पचपन सौ में ऑडियो वीडियो हमारे कंपनी से हो रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं ये व्यवस्था किया हूँ अपने dstar studio के माध्यम से कि जो भी हमारे सिंग हमारे यहाँ जो भी सिंगर आएँ वो पचपन सौ के जगह पे आपको छः हज़ार कर दिया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और छः हज़ार इसलिए कर दिया गया है कि हमारे यहाँ राइटर खुद बैठते हैं और यहीं पे मैं उनका गाना लिखवा के उन्हें बढ़िया से रियाज करवा के फिर डमी करवाऊँ, ताकि उनका जो भी ऑडियो वीडियो बने वो बढ़िया कंटेंट बन के यहाँ से dstar studio के माध्यम से जाए।
हम्म। अच्छा।
इसके साथ साथ में हमने कुछ अपडेट दिया है जो आप हमारे प्रिय मित्रों को बता बता दीजिए।
जी जी। जी क्या है?
ये अब सारा अपडेट है।
अच्छा, मतलब इसके साथ साथ अ, एक ऑडियो वीडियो छः हज़ार रुपये में और साथ में राइटर बैठ के गाना लिखेगा, आपका रियाज करवाएगा, बढ़िया क्वालिटी का ऑडियो और बढ़िया क्वालिटी का वीडियो और साथ साथ में टॉप मॉडल फार्म हाउस का सूट और साथ साथ में इसमें ये क्या लिखे हैं, इसमें है, अच्छा अच्छा समझ में आ गया।
जी। जी। जी।
आ, चार ऑडियो वीडियो एक साथ करने पर एक ऑडियो वीडियो फ्री उसी बजट में उसी कंटेंट में, यानी कि चार ऑडियो वीडियो एक साथ अगर कोई करता है इकट्ठा तो एक ऑडियो वीडियो आप फ्री दोगे।
जी। जी। जी।
और अगर कहीं से भी लोग आते हैं तो रिकॉर्डिंग और शूटिंग टाइम तक यहाँ पर रहने खाने का पूरा व्यवस्था है। ये तो पहले से भी चल रहा था रहने खाने का।
हाँ, ये पहले से ही चल रहा था सर।
और आ, कहते हैं कि अगर किसी का वीडियो एक लाख से ऊपर जाता है, यानी कि किसी का वीडियो व्यूज़ एक लाख से ऊपर जाता है तो उसके भविष्य के हर वीडियो ऑडियो वीडियो फ्री कर दिया जाएगा अगर अच्छा सिंगर है।
जी।
अच्छा सिंगर है तभी ना जाएगा उसका एक लाख से ऊपर।
जी।
और ये कहा है एक लाख से ऊपर अगर जाता है तो ऑडियो वीडियो फ्री कर दिया जाएगा। अगर बहुत अच्छा गाता है तो कंपनी की तरफ से उसको एग्रीमेंट कर लिया जाएगा और हमेशा के लिए ऑडियो ऑडियो वीडियो दिया जाएगा और जो कमाई होता है उसका सत्तर प्रतिशत दे दिया जाएगा। बस इतना ही।
जी।
जी जी, तो बहुत अच्छा प्लान है वैसे आपका।
तो अगर सिंगर बढ़िया अगर गाता भी है तो साथ साथ में हम प्रमोशन भी अपने कंपनी के तरफ से करवाते रहेंगे।
अच्छा अच्छा, प्रमोशन जैसे कि ऐड के माध्यम से और क्या?
जी। जैसे ऐड के माध्यम से अगर गायकी ठीक ठाक रहा तो जो भी होगा, जितना सपोर्ट होगा हम अपने dstar studio के माध्यम से हम ज़रूर करवाएंगे।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा, मैंने देखा dstar studio बढ़िया चल रहा था, काफ़ी रिकॉर्डिंग हो रहे हैं, काफ़ी कंटेंट आ रहे हैं, लेकिन ये सब करने की ज़रूरत कहाँ से पड़ गई?
जी। जी। ज़रूरत सर पड़ने की कोई बात नहीं है। जैसे मैंने देखा बहुत सारी कंपनियों में ऑडियो वीडियो कम बजट में कर दिया जाता था और कंटेंट ढंग का नहीं हो पाता था।
हाँ हाँ।
मैं सोच रहा हूँ कि पैसे आप सबका पूरा लिया जाए और कंटेंट यहाँ से जो भी जाए आपका ऑडियो वीडियो वो फुल एचडी में किस लगे कि लोगों को कि हाँ ये कोई ब्रांड बन के यहाँ से dstar studio के माध्यम से जाए।
मतलब कि आपका कहने का मतलब है कि जैसे अ, तमाम कंपनियों की ऑफर डिस्काउंट के चक्कर में लोग फंस के पैसा बेकार कर देते थे, लेकिन ऑडियो वीडियो उनको ढंग से नहीं मिल पाता था।
जी जी। जी।
तो आप जो है अ, उन्हीं पैसों में यानी कि छः हज़ार में ऑडियो वीडियो करके बढ़िया ब्रांडेड कंटेंट देंगे, मतलब कंपनी की तरफ से, स्टूडियो की तरफ से।
जी। जी। जी।
तो वैसे ठीक है।
जी।
और जहाँ तक मेरा मानना है दोस्तों, अगर एक बढ़िया ऑडियो वीडियो बनाया जाए तो लमसम इतना खर्चा आ ही जाता है। आप किसी अदर कंपनी के पास जाते हो जो लोगो दिखाकर आपसे पैसा लेते हैं, वो एक्स्ट्रा आठ दस हज़ार रुपया बारह हज़ार रुपया आपसे ले लेते हैं, लेकिन काम वही होता है जो हम लोग करके देते हैं। और होता क्या है आज के टाइम पर लोगो तो है, लोगो अगर आप ही जेन्युइन काम करना शुरू कर दोगे, बढ़िया इन्वेस्ट करके, बढ़िया बजट खर्च करके, तो आपका भी लोगो एक दिन ब्रांड बन सकता है। चाहे आप सिंगर हैं, चाहे स्टूडियो हैं, चाहे कंपनी है, कोई भी। अगर आप सिंगर हैं, बढ़िया से गाते हैं, तो आपका नाम भी एक ब्रांड ही होगा अगर बढ़िया किया जाए तो। और आज के टाइम पर डिजिटल मीडिया है, यानी सोशल मीडिया का ज़माना है। अगर आपके अंदर टैलेंट है ढंग से प्रेजेंटेशन अपना कर ले गए, पब्लिक के पास जो है अपने आप को ढंग से प्रेजेंट कर दिए, तो किसी के माथे पर यह नहीं लिखा है कि यही स्टार बनेगा। सिर्फ आपका कंटेंट ढंग का जा, जाना चाहिए और कंटेंट ढंग का जब ही जाएगा जब आप सही दिशा निर्देशों का पालन करके एक सही डिसीजन लेंगे और सही जगह पर पहुंचेंगे। मेरा यही मानना है। बाकी आप लोगों का जो भी राय मशवरा होगा आप जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। चलते चलते आखिरी में कुछ कहना चाहेंगे?
आखिरी में यही कहना चाहता हूँ कि जो भी हमारे मित्र हैं और भाई हैं उस वीडियो को देख रहे हैं, वो अपना अगर ऑडियो वीडियो करवाना चाहता है चाहते हैं तो इस दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करके ज़रूर आइए dstar studio में, आप सबका स्वागत है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद अजय जी। दोस्तों आप बने रहिए BCT पर। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपको लगता है कि यूज़फुल है तो लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर नहीं अच्छा लग रहा है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं और साथ साथ में जो प्रॉब्लम है, जो भी सवाल है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम उस पर ज़रूर गौर करेंगे। हर एक कमेंट को हम बड़ी गंभीरता के साथ लेते हैं और पढ़ते हैं। तो आप बने रहिए BCT पर, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।